नमस्कार दोस्तों, Gyan Circle यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आचार्य चाणक्य की नीतियां कलयुग में भी लोगों को ऐसा ज्ञान देती हैं कि वो चकित रह जाते हैं। चाणक्य को हिंदू शास्त्रों में बहुत ही प्रखर और महाज्ञानी विद्वान कहा जाता है। चाणक्य की नीति और चाणक्य के वचन किसी के भी जीवन को सुधार देते हैं। ऐसे ही चाणक्य ने राजनीति, जीवन, सफलता और नैतिकता को लेकर कल्याणकारी वचन दिए हैं। इसी प्रकार चाणक्य ने महिलाओं के कई रहस्य भी खोले हैं। chanakya niti में महिलाओं के लिए दिए गए वचनों ने लोगों को हैरान कर दिया। दोस्तों, वहीं ये वचन आज भी बहुत ही कारगर साबित होते हैं। तो इसीलिए आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि chanakya niti के अंतर्गत महिलाओं के कौन से रहस्य बताए गए हैं, जिनको जानकर आप औरतों के बारे में बहुत सी गुप्त बातें पता कर सकते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि चाणक्य की बातों को जो व्यक्ति अपने जीवन में अपनाता है उसका जीवन हमेशा खुशियों से भरा रहता है। वैसे तो आचार्य चाणक्य ने खुशहाली भरे जीवन के लिए कई रहस्य बताए हैं, लेकिन शायद उन्हें इस बात का अंदाजा था कि किसी को सबसे ज्यादा दुख तब होता है जब वो किसी स्त्री या पुरुष के द्वारा धोखे का शिकार होता है। आचार्य चाणक्य ने स्त्रियों के कुछ ऐसे राज बताए हैं जिनसे कोई भी पुरुष किसी भी स्त्री के हाथों से धोखा खाने से बच सकता है। इसलिए खासकर पुरुषों को ऐसी स्त्रियों से सावधान रहने की सलाह दी जाती है जो उन्हें धोखा दे सकती हैं। तो आइए जानते हैं उनके बारे में। नंबर एक, आचार्य चाणक्य ने औरतों को लेकर पुरुषों को सावधान रहने को कहा है। चाणक्य का कहना है कि पुरुष औरतों को लेकर हमेशा सतर्क रहें। जो लोग किसी महिला की खूबसूरती पर फिदा होकर शादी करते हैं उनकी नैया डूबती ही है। दोस्तों, लड़के सुंदर लड़कियों को देखकर ही मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। इसीलिए आचार्य चाणक्य ने कहा है कि खूबसूरती से ज्यादा महिला का दिमाग, उसके संस्कार और उसके लक्षण अच्छे होने चाहिए। अच्छे गुणों वाली लड़की घर को स्वर्ग बना देती है और अगर संस्कार और स्वभाव बुरे हैं तो वो घर को बर्बाद कर देती है। नंबर दो, चाणक्य के मुताबिक आपको किसी भी महिला पर आंख बंद करके भरोसा नहीं करना चाहिए। अगर आप किसी लड़की पर भरोसा कर रहे हैं तो वो आपको धोखा जरूर दे सकती है। चाणक्य की ये बातें इसीलिए सच हैं क्योंकि महिलाएं कोई भी बात अपने मन तक नहीं रखती। चाणक्य जी के अनुसार महिला कोई भी बात अपने तक ज्यादा समय तक रख नहीं पाती, अपनी बात वो दूसरों को अवश्य बताएगी, इसलिए उन पर कभी भी भरोसा ना करें।
नंबर तीन, चाणक्य के अनुसार खूबसूरत स्त्रियां धोखा ज्यादा देती हैं, इसलिए किसी भी महिला की खूबसूरती पर लट्टू ना हो, क्योंकि वो आपको धोखा जरूर देगी। उसे अपने पर अधिक गुमान होता है। चाणक्य के अनुसार खूबसूरती दूसरों को आकर्षित करती है, इसलिए खूबसूरत पत्नी किसी दूसरे के लिए पति को भी धोखा दे सकती है। और दोस्तों नंबर चार है, चाणक्य के अनुसार लड़कियों को महंगे कपड़े, महंगे गहने ज़्यादा पसंद होते हैं, इसलिए वो अमीर लड़का ही फंसाती हैं या फिर अमीर घर में शादी करने का सपना देखती हैं। इसलिए आप ऐसी लड़कियों से सावधान रहें, क्योंकि अगर आप उनकी इच्छाओं को पूरा नहीं कर पाएंगे तो एक ना एक दिन वो आपको धोखा देकर निकल जाएगी। ऐसी स्त्रियां शादी के बाद भी अपने प्रेमी के बारे में सोच विचार करती रहती हैं, इसलिए ऐसी महिलाओं और ऐसी लड़कियों से हमेशा आपको सावधान रहना चाहिए। दोस्तों आज का वीडियो बस यहीं तक। हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे Gyan Circle यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। दोस्तों मैं मिलूंगा आपसे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।